दौन 3 का इंतजार हुआ खत्न जाने कब से शुरू होगी फिल्म की शूटिंग साथी जाने कब फिल्म होगी रिलीज इन दिनों शारुखान अपनी फिल्मों के चलते लोगों की बीच काफी चर्चाओं में बने हुए हैं शारुक के पास इन दिनों कई फिल्में हैं जिसमें पठान, डंकी और जवान जैसी फिल्में शामिल है इन फिल्मों के अलावा शारुखान, टाइगर थ्री, रोकेटरी और ब्रहमास में क्यामयो करते हुए नज़र आएंगे इन सबी फिल्मों के अलावा एक और भी फिल्म है जिसका इंतिजार पूरी दुनिया कर लई है और वो फिल्म है डॉन 3 इस फिल्म के छोटी से छोटी खबर दर्शिक जानना चाते हैं और फैंस की बेसबरी को पूरा करने के लिए अब हाली में फिल्म से जुड़ी बहुत ही बड़ी खबर जानने को मिली है मीडिया रिकोर्ट के मताबिक इस फिल्म की स्क्रिप पर काम अल्मोस पूरा हो चुका है जैसे ही इस फिल्म की स्क्रिप लिखकर रेडी हो जाएगी तो मेकर शारु खान को यह स्टोरी नरेट करेंगे फिर उसके बाद इस फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो सकती है इतना ही नहीं खबरों में तो ये भी जानने को मिला है कि शारू खान की ये फिल्म 2024 तक रिलीज हो सकती है हाला कि इन सब खबरों पर अभी कोई ओफिशल पुस्टी नहीं हुई है वहीं बीते ही दिलों सदी के महानायक अमिता बच्चन ने इस फिल्म को लेकर हिंडी थी दरसल अमिता बच्चन ने इंस्ट्राग्राम पर शारू खान के साथ एक अंदे की फोटो शेर की है त्रो बैक में वो किंग खान को डॉन फिल्म के ओरिजिनल पोस्टर पर आटोग्राफ देते दिख रहे हैं अमिता बच्चन द्वारा शेर की गई ये फोटो भारती सिनिमा के सौ साल पूरे होने के दोरांगी है इस मौके पर अमिता बच्चन दिलिप कुमार और शारू खान ने एक मैगजिन के लिए साथ में फोटो शूट कराया था बस खुशी के इस पल में किंग खान ने बिग बी से डॉन के पोस्टर पर आटोग्राफ देने की गुजारिश की अमिता बच्चन ने भी शारू खान का मान रखा और जट से पोस्टर पर आटोग्राफ दे डाला अमिता बच्चन के इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर डॉन 3 ट्रेंड होने लगा है लोग तो ऐसे कयास लगा रहे हैं कि अब तो डॉन 3 बन कर रहेगी अगर ऐसा होता है तो इस बार बिग बी और किंखान एक साथ दिखाई दे सकते हैं इन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए हमें थोड़ा इंतजार करना होगा अमिताब की बाद करें तो वह मोस्ट चर्चित पर ब्रमास में दिखाई देंगे अच्च बपर भी अजया ज्याद ज्याद गई बाद ते उयाद प्रिफपनेंगे ज्याद गोड़ाओंगे